Hello and good evening to everyone. कैसे हैं आप लोग? बढ़िया होंगे, घर पे मस्त होंगे, मज़े में होंगे। सो, आज अपना क्या है, आज अपन Pipes and Cistern के क्वेश्चन करेंगे जो कि railway में प्रीवियस ईयर में जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं उसको आज हम यहाँ पर करेंगे। कल तक हमने Time_and_Work के क्वेश्चंस किए थे जो सारे बच्चों ने विदाउट एनी पेन चलाई कर दिए थे। अपन ने हम आपको बताया था कितने इजी क्वेश्चंस आते हैं। सो, यहाँ पर भी आज आप Pipes and Cistern भी करेंगे। सेम तरीके का कॉन्सेप्ट है, मतलब पानी और टंकी की जो बात है वहाँ पर भी वही कॉन्सेप्ट लगेगा। जो टंकी भरती है वो पॉजिटिव में लेना, जो टंकी खाली करती है वो आप नेगेटिव में ले लोगे, ठीक है। बाकी बात वही है, वही सब कुछ है, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आप लोगों को। आराम से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे और मैं आपको ये भी बता दूंगा कि कैसे क्वेश्चंस इनमें आते हैं, ठीक है। So very good evening to everyone, let's start our lecture. अपने लेक्चर में हम आज जल्दी से स्टार्ट करेंगे और मैंने आपको जैसे जो बताई थी बातें कल, आप लोग बिल्कुल उसको गाइडेंस को फॉलो कीजिए, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चंस करना चालू कर दीजिए, ठीक है। और साथ ही साथ में आप अपने Reasoning और इंग्लिश Maths के जो पैटर्न है वो चेक कर लो। आप लोगों ने शायद चेक कर लिया होगा, मेरी बात मानी होगी अगर कल तो, तो आप लोगों ने अगर चेक कर लिया है सो बेटर है कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं railway में। सो, सो आई होप कि आप लोग जो भी एग्जाम दे रहे हैं वो सक्सेसफुल होंगे एग्जाम क्रैक करने में। मेरी दुआएं आप लोगों के साथ, सबके साथ पूरी तरीके से है, कोई ठीक है। सो अपन स्टार्ट करते हैं। सो ठीक है, सो अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, है ना। तो आप लोगों को ही आंसर निकालना है, ध्यान रखना है, ठीक है। सो देखो यहाँ पर पहला क्वेश्चन कहता है दो नल ए और बी एक टंकी को क्रमशः 15 एवं 20 घंटे में भरते हैं, ठीक है, जबकि एक तीसरा नल सी भरी टंकी को 25 घंटे में खाली कर देता है। प्रारंभ में तीनों नल खोल दिए जाते हैं और 10 घंटे बाद सी बंद कर दिया जाता है, तो टंकी कितने समय में भरेगी? सवाल समझ में आ गया होगा आप लोगों को। Two taps A and B fill a tank in 15 and 20 hours respectively, while a third tap C empties the filled tank in 25 hours. Initially, all three taps are opened and C is closed after 10 hours. Then in what time will the tank be filled? ठीक है, सो, आपको पता है यहाँ पर जो भर रही हैं जो टैप्स, जो आपकी नल की जो टंकी को भर रहे हैं जो नल, वो पॉजिटिव लोगे और जो खाली करते हैं वो आप नेगेटिव लोगे, बस और कुछ नहीं करना है। तो देखो यहाँ पर आप क्या लोगे, ए और बी। ए जो है वो 15 मिनट, बी जो है वो सॉरी 20 आवर्स दिया है और सी जो है वो आपका 25 आवर्स में उसको खाली, 25 घंटे में उसको खाली कर रहा है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, यहाँ पर सी जो है वो माइनस में लोगे, क्योंकि खाली कर रहा है ना, एक भर रहा है दूसरा खाली कर रहा है, तो एक पॉजिटिव है तो दूसरा नेगेटिव है। तो ये चीज समझ में आ गई। अब देखो तीनों का एलसीएम ले लिए, कितना आ जाएगा बोलो जल्दी से, कैसे करोगे? देखो 20 और 25 का 100 है, बट यहां पर तीन अलग से आ रहा है, 5 तो सब में आ ही गया, तो 300 का आपका एलसीएम आएगा, ठीक है। अब यहां पर देखो 15 दूनी 30, तो 300 यहां पर आ गया, 20 यहां पर आ गया, 15, ठीक है, और 25 यहां पर आ जाएगा माइनस बारह। ये आपने कर लिया तो आपको एफिशिएंसी निकल कर आ गई नल की, एक की 20, दूसरे की 15, तीसरे की माइनस बारह, घंटे की बात कर रहा है। मतलब ये अब ये 15 घंटे में पूरा भर रहा था तो ये 20 घंटे में अब मतलब 20 पार्ट जो है वो एक घंटे प्रति घंटे का काम आ जाता है। एफिशिएंसी मैंने आपको कल बताया। अब देखो सवाल कहता है आगे, प्रारंभ में तीनों नल खोल दिए जाते हैं, तीनों नल को खोल दिया भाई, तो 20 में से 12 गया 8, 15 और 8 23, मतलब 23 पार्ट जो है नल का वो भरा जा रहा है, ठीक है। और कितने देर तक चलाया गया इनको? प्रारंभ में तीनों नल खोल दिए गए और 10 घंटे बाद, मतलब 10 घंटे के बाद सी को बंद किया, तो 10 घंटे तक भाई देखो 20 में से 12 गया 8 और 15 23, 223, मतलब 230 पार्ट जो है वो भर चुका है, क्योंकि 300 में ये तो टोटल यहां से 23 आया, 10 घंटे तक तो चले, तो 10 घंटे में 230 पार्ट हो गया, तो 230 भर गया। अभी भी कितना खाली है नल? अभी भी 70 बचा हुआ है। तो ये 70 को आप कौन कौन मिलकर भर रहे हैं? सी हट गया, सी को बंद कर दिया गया, अब ये दोनों मिलकर, तो 20 प्लस 15 35, इसको आप 35 से डिवाइड करोगे तो यहां पर कितना आया, 2 आवर और लगे, तो 10 घंटे यहां लगे प्लस 2 घंटे यहां लगे, टोटल टाइम आपका कितना आ गया, 12 आवर्स। तो मेरा आंसर आ गया 12 घंटे, 12 घंटे हमें लगे। यस, कृष्णपाल चौधरी, दिनेश सैनी और दिलीप मीणा, वेरी गुड, तुम्हारा आंसर बिल्कुल सही है। तो जहां पर आपका खाली वाला पार्ट आ जाता है वहां पर आप माइनस में ले लोगे, ठीक है। सो यहां पर 15 दून बी, यहां पर 15 20 25 कैल्शियम, देखो 20 और 25 100 के में आते हैं, और यहां पर 3 आ रहा था इसमें 15 में, तो 300, 15 और यहाँ 20, 15 और माइनस 12, तीनों भरे तो यहाँ 23 आया, 23 मतलब तीनों साथ में चले तो 10 घंटे तक चले, कितना हो गया 230, 230 भर गया 300 में से कितना बचा, 70 बचा, 70 को अब सी बंद कर दिया, तो ये दोनों चल रहे थे, 20 और 15 35 से डिवाइड किया तो 2 आवर्स वहां से आया, तो 10 आवर्स ये सारे साथ में मिलकर चले, प्लस 2 घंटे इन दोनों दो, दो टैप चले, तो टोटल टाइम हमको 12 घंटे लगा, तो हमारा आंसर हो गया 12 आवर्स, ठीक है। आगे चलें नेक्स्ट क्वेश्चन, तो आप समझ जाओ ऐसे ही सारे क्वेश्चंस को करना है हमको। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कहता है।
नल ए एक तालाब को भरने में तीन घंटे लेता है, जबकि नल बी उसी नल को भरने में छह घंटे लेता है। यदि दोनों नलों को चालू रखा जाए तो तालाब को भरने के लिए भी कितने घंटे लेंगे? इट्स वेरी इजी क्वेश्चन, कल हम कर रहे थे ऐसे क्वेश्चंस में आप, मैंने क्या बोला था, पेन भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। सो यहाँ पर देखो तीन दूनी छह, छह एकम छह, टोटल एफिशिएंसी दोनों की मिलाकर तीन आ जाएगी, और तीन को आप छह से डिवाइड करोगे तो आपका आंसर टू आवर भी आ जाएगा। ठीक है, सो इसका आंसर टू आवर होगा। बिल्कुल आप लोग जो निकालें बिल्कुल सही है आपका। नमस्ते प्रवीण शिल्ली, सो शिवांगी शर्मा सही है, दिल-, दिलीप मीणा, कृष्णपाल चौधरी वेरी गुड। सो ए जो है, अब यहाँ पर तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ए आपका तीन घंटे में भरता है, बी छह घंटे में भरता है, दोनों का एलसीएम ले लिया, तीन दूनी छह, छह कम छह, दोनों मिलकर दो प्लस एक तीन, तो कितने घंटे में भर देंगे? आप बोलोगे सर टू आवर्स में। सो ये तो बिल्कुल मैंने आपको बोला पेन नहीं चलाने वाले क्वेश्चंस हैं। सो ये आपका दो घंटे में आपका ये नल दोनों मिलकर भर देंगे। ठीक है, इट्स वेरी इजी। सो आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे सवाल मैं आपको दो तीन दिन से यही दिखा रहा हूँ। ठीक है, और दो तीन दिन और एक चैप्टर किसी टॉपिक से ले लेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा कि आसान सवाल आते हैं, आराम से आप इजीली कर सकते हो विदाउट एनी ट्रबल। ठीक है, दो ही ऑप्शन है, दो ऑप्शन में ही अब तो ये दो ही ऑप्शन है, तो इन दोनों में आपको देना है आंसर। ठीक है, अब देखो सवाल क्या है, एक नल पानी की टंकी को एक घंटे में खाली कर सकता है। अब यहाँ खाली कर रहा है, ध्यान रखना है, क्या कर सकता है, खाली कर सकता है, जबकि दूसरा नल उसे 30 मिनट में खाली कर सकता है। अब दोनों ही खाली की बात कर रहा था, यहाँ पॉजिटिव नेगेटिव वाली बात ही नहीं आती। पॉजिटिव नेगेटिव कब आता है, प्लस और माइनस कब आता है, जब एक भरता है और दूसरा खाली करता है। यहाँ पर दोनों ही खाली कर रहे हैं तो या फिर दोनों भर रहे हैं, तो वहां पर आप दोनों पॉजिटिव ही लेकर काम चला सकते हो। तो एक नल पानी की टंकी को एक घंटे में खाली करता है, जबकि दूसरा नल उसे 30 मिनट में खाली करता है। तो यहाँ पर देखो एक घंटा मतलब 60 मिनट, यहाँ पर क्योंकि मिनट दे दिया या एक घंटा, तो आप दोनों को चेंज कर सकते हो। यदि दोनों नल को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को खाली होने में कुल कितना समय लगेगा? तो 60 एकम 60, 30 दूनी 60, 2 और एक 3, 3 को 60 से डिवाइड कर दो, 20 बिल्कुल सही, सबका आंसर आ चुका है, वेरी गुड। सो यहाँ पर एक नल 60, एक घंटा मतलब 60 मिनट, दूसरा 30 मिनट में खाली करते हैं, दोनों ही खाली हैं तो यहाँ पर कुछ नहीं, 60 एकम 60, 30 दूनी 60, तो दोनों मिलकर कितने देर में खाली करेंगे, 2 और 1 3, आ गया मेरा आंसर 20 मिनट में, जो कि मेरा बी ऑप्शन है। ठीक है, सो 20 मिनट में आप लोग बिल्कुल सही हैं, आप लोग बिल्कुल पेन नहीं चलाओगे, ऐसे सवाल नहीं है कि आप लोग को सोचना भी नहीं पड़ेगा ज्यादा। आगे चलते हैं, let's go to the next question. ठीक है, सो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हाँ, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, आपका कहता है क्वेश्चन, पाइप ए किसी टंकी को 30 घंटे में भर सकता है तथा पाइप बी उसे 45 घंटे में भर सकता है, दोनों भर रहे हैं। यदि खाली टंकी में दोनों पाइप खोल दिए जाए तो इसे भरने में कितना समय लगेगा? बता दो बिना पेन चलाए। Pipe A can fill a tank in 30 hours, pipe B can fill it in 45 hours. If both pipes are opened in the empty tank, how long will it take to fill it? ठीक है, तो कल अपन एक बात बोल रहे थे कि सर थोड़ा बहुत अपन बात भी करेंगे जब ऐसे क्वेश्चंस कर रहे हैं। सो, कुछ बात करते हैं आज। इसका आंसर देखो क्या करेंगे, तीस तिया नब्बे, पैंतालीस दूनी नब्बे। सोनम शर्मा, शिवांगी शर्मा जल्दी में सिक्सटीन लिख दिया, एटीन होगा answer. Eighteen is absolutely correct, जल्दीबाजी में नहीं, सिली मिस्टेक्स। ए थर्टी, बी फोर्टी फाइव, दोनों का एलसीएम नाइन्टी, तीस तिया नब्बे, पैंतालीस दूनी नब्बे, दोनों मिलाकर पाँच हो गया टोटल। कितना आ गया आंसर मेरा? अठारह। एटीन इज एब्सोल्युटली करेक्ट, ठीक है। सो अठारह घंटे में, घंटा है ना, हाँ, अठारह घंटे में हम उसको भर देंगे, दोनों नल मिलकर उसको अठारह घंटे में टंकी, खाली टंकी को भर देंगे, ठीक है। सो समझ में आया? गुड इवनिंग आर के राम, सबका आंसर आ रहा है। चलो आगे चलते हैं, let's go to the next question. तो एकदम इजी क्वेश्चंस आते हैं, आप लोग समझ सकते हैं कि आप लोगों को railway के लिए एकदम इंथुजियाज्म रखो अपने अंदर कि मैं क्रैक करूंगा सर, है ना। हाँ प्रवीण शिल्ले नाइन्टी बाई फाइव एटीन, बिल्कुल सही है ना, तो ये ध्यान रखना है। अब देखो ये क्वेश्चन आप लोग करो, आप लोगों को क्या, आप लोगों ने हिस्ट्री पढ़ी होगी तो आप लोगों ने हिस्ट्री में एक एक पार्ट है, आपने काली मिर्च की स्टोरी सुनी है, ब्लैक पेपर की स्टोरी सुनी है किसी ने? बड़ा बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है वो ब्लैक पेपर वाला, बहुत बहुत ज़्यादा मज़ेदार चीज़ है वो। इंडिया की जो खोज के लिए जो पगलाए थे ना यूरोपियंस, है ना, पूरे एकदम जैसे वास्को डी गामा, उससे पहले कोलंबस भी आया था। ये वाली स्टोरी अगर आपको पता है तो मैं, आप इंटरेस्टेड हो तो मैं आगे बताऊंगा। तो दो पाइप एक टैंक को क्रमशः बारह घंटे व पंद्रह घंटे में भर सकते हैं, ओके। तीसरा पाइप उसे बीस घंटे में खाली कर सकता है, है ना। यदि टैंक खाली हो और तीनों पाइप एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक कितने देर में भरेगा? बिल्कुल सही, बारह पंचे साठ, पंद्रह चौको साठ, पाँच चार नौ यहां से आ गया, बीस तिया साठ, तीन माइनस का आ गया, नौ में से तीन गया छह, साठ से छह डिवाइड कर दो, दस आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सही, यही कर रहे हो ना। देखो पेन इसमें भी नहीं जरूरत थी। सो, क्या करेंगे हम, आपको पता है हम इस सवाल में एक जो है वो बारह, दूसरा जो है वो पंद्रह और तीसरा जो है वो खाली कर रहा है, इसलिए माइनस ले लो। साठ, बारह पंचे साठ, पंद्रह चौको साठ, बीस तिया, पांच चार नौ, नौ में से तीन गया छह, तीनों चालू हैं तो छह पार्ट भरा जा रहा है, तो टोटल कितना है सिक्सटी, सिक्सटी छह पार्ट रोज भर रहे हैं तो टोटल कितना टाइम लगेगा, दस घंटे लगेंगे भाई। So answer ten hours. Okay, clear है सबको? सो ये सब इतने इजी क्वेश्चंस हैं, आप बताओ, ठीक है। सो आगे चलते हैं, let's go to the next question. Five हो चुके हैं अपने, ट्वेंटी फाइव है अपने पास टोटल, तो ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन, ट्वेंटी सिक्स पे पहुंच गया। हाँ सिक्स क्वेश्चन, ठीक है। सो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आप लोगों को पता है क्या कि वास्को डी गामा जो है उससे पहले कोलंबस भी इंडिया की ही खोज करने आया था। ये स्टोरी आप लोगों को पता होगी शायद मेरे ख्याल से। तो तीन पाइप ए बी सी एक हौज को छह घंटे में भर सकते हैं। ओके, दो घंटे तक साथ चलाने के बाद सी को बंद कर दिया गया एवं ए तथा बी बाद के सात घंटे में उसे पूरा भरते हैं। हौज को भरने में सी अकेला समय लेगा। सी कितना समय लेगा? देखो, three pipes A and B C can fill a tank in six hours. After running for two hours C is closed and A and B fill it completely in the subsequent seven hours. C alone will take time to fill the tank, है ना। बड़ा आसान क्वेश्चन है ये भी, अगर आपको ध्यान है, अगर आप मेरे साथ पढ़ते हुए आए हो, जैसे मैंने ये, वैसे तो मैंने ये चैप्टर को सीधा क्वेश्चन ही कराए हैं और वो आप लोग सारे कर भी रहे हो, इतने इजी क्वेश्चंस आते हैं, बट जब हम इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, तो आप कोई भी क्वेश्चन Time_and_Work का ऐसा नहीं होगा कि आपको मैं नहीं कराऊंगा, अच्छे अच्छे लेवल के क्वेश्चंस कराऊंगा। फिलहाल अभी आप railway के क्वेश्चंस करा रहा हूं मैं, आप अच्छे से देखो, समझो क्या करना है, कैसे करना है, ठीक है। तो देखो इसको मैं थोड़ा सा जगह ले लेता हूं इधर। सो देखो यहाँ पर क्या है, ए बी सी छह घंटे में भरते हैं। तो मैंने क्या बोला, जो आपको डेटा कभी भी दिया रहे, जैसे आपको यहाँ पर क्या बोला है, ए बी और सी तीनों मिलकर, है ना। अब आपको एक ही डेटा दिया है, आपको एक ही डेटा दिया कि बोला कि तीनों मिलकर एक पाइप को छह घंटे में भरते हैं। तो मैंने क्या बोला था आपको, उसी को ले लो बस आप एलसीएम, ये छह घंटे है ना, छह घंटे ही ले लो, एलसीएम भी छह ही आएगा और यहां पर इनकी एफिशिएंसी एक आ गई, ठीक। ये कर लिया। अब देखो क्या बोलता है, after running for two hours, सब लोगों ने, सब तीनों जो पाइप है वो दो घंटे तक साथ में चले, तो भाई उनकी एक घंटे की प्रति घंटे की एफिशिएंसी एक है, तो दो घंटे तक चले तो कितना भर गया, दो भर गया। अभी भी कितना, चार खाली है, ठीक, चार अभी भी खाली है, उसको किसने भरा, उसको बोल रहा है कि सी को बंद कर दिया गया तथा ए एवं बी ने सात घंटे में उसे पूरा भरते हैं। तो जो बाकी का पार्ट है, चार पार्ट जो है उसको सात घंटे में ए और बी भरते हैं, है ना। तो देखो ए और बी का एफिशिएंसी आ गया चार बटे सात और टोटल इनका था एक, तो आप अगर एक से चार बटा सात घटा दोगे तो आपका आएगा तीन बटा सात। ये क्या सी की एफिशिएंसी हो जाएगी क्या, क्योंकि A plus B plus C एक है और उससे आप ए प्लस बी घटा दोगे तो आपका तीन बटा सात आ जाएगा। और आपसे पूछा क्या है, आपसे यही पूछा है कि सी कब भरेगा, तो सी की पर डे की एफिशिएंसी तीन बटा सात है, ये तीन बटा सात आप डिवाइड कर दो यहां, तो तीन दूनी छह, सात दूनी चौदह, तो आपका आंसर आ गया चौदह घंटे। क्लियर, समझ में आया मैंने क्या किया? जो आपको डेटा दिया रहे उसको यूज कर लिया करो, ठीक है। जैसे यहां पर आपको सिर्फ यही दिया कि तीनों मिलकर छह घंटे में भर सकते हैं, उन्होंने दो घंटे तक चला, तो दो घंटे तक चला, फिर सी को बंद कर दिया गया, फिर ए और बी ने जो बचे बचा हुआ था उसको सात घंटे में भर दिया। तो यही किया हमने, A plus B plus C छह दिया था, छह मान दो घंटे तक चले, दो दो पार्ट हो गया, चार बचा है, इसको ए प्लस बी ने सात घंटे में भर दिया तो चार बटा सात आ गया। सो एक से अब टोटल तीनों की एफिशिएंसी एक थी और ए प्लस बी की चार बटा सात आ गई, तो सी की क्या हो जाएगी, एक से ए प्लस बी घटा दो ये, और सी पूछा है तो छह तीन बटा सात डिवाइड कर दो, तो अपना आंसर आ गया फोर्टीन। तो ध्यान रखना सो, कि कैसे सवाल आए, तो डेटा जो भी दिया रहे आपको उसको आप तुरंत से यूज कर लिया करो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नल ए तथा बी किसी हौज को क्रमशः छह एवं आठ घंटे में भर सकते हैं, ओके। यदि नल ए तथा बी क्रमशः एक घंटे के अंतराल पर खोले जाते हैं तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा। अब देखो यहां पर यहां पर ये नहीं लिखा है कि पहली पहला टैप कौन सा होगा जिसको पहले घंटे में खोला जाए, तो आपको नहीं दिया है तो आप मान लो कि ए को पहले खोला जाएगा, ये आप अपने हिसाब से मान लेना, नहीं तो क्वेश्चन में लिखा हुआ आता है कि स्टार्टेड विथ ए, शुरुआत में ए से चालू किया उसने, बट यहां पर नहीं है तो आप पहले जो दिया उसी को मान लो, ठीक है। सो छह और आठ एलसीएम आ जाएगा चौबीस, छह तिया अठारह, आठ तिया छह तिया सॉरी छह चंग चौबीस, आठ तिया चौबीस, तो चार और तीन कितना आ गया सात। एक दो दिन में सात पार्ट भरा, समझ में आ रहा है, दो दिन में सात पार्ट, इक्कीस पार्ट छह दिन में, बचा कितना तीन पार्ट, वो कौन भरेगा पहले, ए भरेगा, तो छह चंग चौबीस, तो छह घंटे पैंतालीस मिनट। देखो ऐसे ही आपको भी आंसर निकालना है, इतनी जल्दी आता है आंसर कि ये सब में मैंने क्या बोला आपको, ज्यादातर क्वेश्चंस में आपको बिल्कुल पेन भी नहीं चलाना है। सो देखो ए जो है वो छह घंटे में, बी जो है वो आठ घंटे में, यहां पर 24 एलसीएम आ गया, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, आठ तिया चौबीस। अब यहां पर देखो चार और तीन, मतलब ए पहले घंटे खोला गया चार भर गया, दूसरे घंटे बी खोला गया सात भर गया, मतलब दो घंटे में टू आवर में कितना सात भरा। ध्यान से देखो, अब सात इंटू तीन करो इक्कीस, दो तिया छह, छह घंटे में इक्कीस पार्ट भर चुका है, ठीक है, छह घंटे में इक्कीस पार्ट भर चुका है, मतलब छह घंटे से तो ज्यादा लगना ही है। तो देखो यहां पर ऑप्शन छह घंटे से ऊपर ही, तो छह घंटे में इक्कीस पार्ट भर गया। अभी भी देखो चौबीस का कितना पार्ट बचा हुआ है, तीन पार्ट बचा है। अब भाई कौन सा पाइप आएगा पहले, तो पहले ए आएगा, तो तीन पार्ट को चार से डिवाइड कर दोगे तो ये तीन बाई चार मिनट और घंटा था मिनट था मिनट और लगेगा, ठीक है, सॉरी घंटे, तीन बाई चार मिनट और लगेंगे। सो छह घंटे और इसको आप घंटे में चेंज करना है तो साठ से गुणा कर दो तो कितना हो जाएगा, चार इंटू पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस, तो आंसर आ जाएगा छह घंटे पैंतालीस मिनट।
जो कि हमारा बी ऑप्शन है। समझ में आया ना? पहले ए चला तो पहले दिन चार काम, चार पार्ट, मतलब पहले घंटे में चार हुआ, दूसरे घंटे में तीन हुआ, दो घंटे में सात भर गया, छह घंटे में इक्कीस भर गया, अभी भी तीन बचा है, तीन अब अब कौन आएगा? ए आएगा। ए आएगा तो तीन से तीन पार्ट ए भरेगा, ए की एफिशिएंसी क्या है? चार, सो तीन बटा चार, मतलब ए जो है एक घंटे में चार भरता है तो तीन घंटे तीन पार्ट कितने में भर देगा? पैंतालीस मिनट में भर देगा। ऐसे ही आप सोच सकते हो, ठीक है। तो अपना आंसर क्या आ जाएगा? Six hour forty five minutes. Okay, so seventh का आंसर अपना बी ऑप्शन। सबको क्लियर है? ठीक है, फिर से पहले ही दे देते हैं आंसर। बढ़िया। Next, Mamta good evening. Okay, तो नेक्स्ट क्वेश्चन, दो पाइप ए तथा बी एक हौज को क्रमशः 30 मिनट तथा 40 मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइपों को एक साथ चालू किया जाता है। यदि होज को, हौज को 24 मिनट में भरना हो तो दूसरे पाइप को कब बंद करना चाहिए? समझ में आया सवाल? Two pipes A and B can fill a tank in 30 minutes and 40 minutes respectively. Both pipes are switched on simultaneously. If the hose is to be filled in 24 minutes, when should the second pipe be closed? समझ में आ गया? मतलब कब आप, मतलब 24 मिनट में मुझे होस पाइप को पूरा, मतलब उसको भरना है, तो मुझे कब सेकंड पाइप को बंद करना पड़ेगा, ठीक है? सेकंड पाइप मैं कब क्लोज करूंगा, ये मेरा सवाल है, ये मेरा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप लोग लगाओ दिमाग इसमें, क्या करोगे बताओ भाई, इसमें इस सवाल में आप क्या करने वाले हो, जल्दी से बताओ मुझे, क्या करोगे इस सवाल के लिए आप, बोलो। आ गया आंसर? चलो देखते हैं क्या करेंगे हम। अब देखो इसमें भी सेम है, एक 30 मिनट में है, दूसरा 40 मिनट में। एलसीएम क्या आ जाएगा? 120, 4 से 3 से, ठीक। अब देखो मेरी बात समझो, अगर अब ये बोल क्या रहा है, अगर बोल रहा है कि 24 मिनट में भरना हो, अब मान लो कि अगर दोनों पाइप 4 और 3 7, मतलब टोटल एक दिन में, एक घंटे में कितना मिनट है, एक मिनट में 7 पार्ट भर देते हैं 120 का टोटल काम मैंने बताया था कल आपको परसों, 120 यहां बीच में टोटल वर्क आता है, तो 4 और 3 7, ये 7 पार्ट जो है वो दोनों मिलकर एक मिनट में भर देंगे। मेरे को समझ में आ गया, ओके। पर यहां पर बोला है कि टोटल को 24 मिनट में भरना है, तो अगर ये 24 मिनट तक दोनों ही चालू रहते, अगर ये 24 मिनट तक दोनों ही चालू रहते तो कितना हो जाता, सात चौको अट्ठाईस, सात दूनी चौदह और दो सोलह, एक सौ अड़सठ भर देते। एक सौ अड़सठ मतलब कितना ज्यादा हो जाता, आप देख सकते हो 112 चार अड़तालीस ज्यादा हो जाता। ये 48 जो है ये ज्यादा क्यों हुआ, क्योंकि हमने दोनों को चला रखा है, क्योंकि दोनों तो, पर इसमें क्या बोला है, 24 मिनट में ऐसे भरना है कि आपको दूसरा पाइप को बंद करना है। तो ये जो एक्स्ट्रा जो आया है ना, ये दूसरे पाइप की वजह से ही आया है। ये जो एक्स्ट्रा आया, ये जो एक्स्ट्रा आया ये दूसरे पाइप की वजह से आया, तो दूसरे पाइप की एफिशिएंसी क्या है, 3 है। तो आप 3 से इसको डिवाइड करोगे, क्या हो रहा है ये, 40 दिया 120, चौबीस सात चौको अट्ठाईस, सात दूनी चौदह, दो सोलह, एक सौ अड़सठ, एक सौ बीस, अड़तालीस, हाँ ठीक है। सो यहां पर ये 16 मिनट आ गया, ओके। सो 16 मिनट आ गया, मतलब ए, अब देखो टोटल टाइम लगा 24 मिनट, दिलीप मीणा गलत आंसर, टोटल टाइम लगा कितना, 24 मिनट्स, ओके, बट 24 मिनट्स लगा, बट आप मेरे को बताओ कि बी तो मेरे को बंद करना था ना, आप समझ नहीं रहे मेरी बात कि बी तो मेरे को पहले ही बंद कर देना था, तो 16 मिनट तक तो बी चालू रहना चाहिए था, तो मतलब 24 मिनट में 16 मिनट से पहले इसको बंद कर दिया, तो आपका आंसर जो आएगा वो 8 मिनट आएगा। मतलब 8 मिनट तक आपका अकेले भरा किसने, आपका ए ने। बात समझ में आई कि नहीं आई बताओ मुझे। देखो फिर से बता देता हूं, तीस चौको एक सौ बीस, चालीस दिया। देखो अगर दोनों साथ में चलते, 4 और 3 7, 7 इंटू चौबीस करोगे एक सौ अड़सठ, एक्स्ट्रा भर गया, एक्स्ट्रा तो नहीं होना चाहिए था, कितना ज्यादा एक्स्ट्रा गया 48। ये 48 जो है, ये 48, ये मतलब 16 मिनट जो है, ये बी वाला जो पाइप है ये 16 मिनट एक्स्ट्रा चला। टोटल कितना चलना चाहिए था, टोटल 24 मिनट में 16 मिनट घटा दो, मतलब 8 मिनट तक ए बी वाला पाइप चला। सर पहले ए का निकालकर फिर रिमेनिंग बी का हो जाएगा, हाँ ये भी कर सकते हैं। देखो ये भी सही बात है, ए तो 24 मिनट तक चला, मेरी बात समझ रहे हो, ए 24 मिनट तक तो चला, तो ए 24 इंटू चार, twenty four into four, ninety six तो भरेगा ही ए। जो बच गया वो कितना बच गया, 24 बच गया। 24 जो था वो उसने किसने भरा, बी ने भरा, तो 24 बाई थ्री एट मिनट। वैसे भी कर सकते, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। दूसरा तरीका भी अच्छा है, बेस्ट है वो भी। सो आप देखो 24 चौको छियानवे, 24 मिनट तक ए तो पूरा ही चला, प्लस अब जो बाकी का जो भरा वो किसने भरा, बी ने भरा, तो बी ने 24 पार्ट भरा 3 की एफिशिएंसी से, तो बी मतलब 8 मिनट तक चला।
सो मतलब आपको आठ मिनट के बाद बी को बंद कर दो ताकि आपका जो पाइप, जो हौज है वो आपका 24 मिनट में कंप्लीटली भर जाएगा। बिल्कुल सही, वेरी गुड। तो दोनों तरीके हैं, आप जो भी लगाना चाहो लगा सकते हो, ठीक है। तो let's go to the next question. तुमने और किसी को डाउट है? देखो किसी ने मेरे को 12 मिनट, दिलीप मीणा देखो क्या गलती करी थी तुमने, तुमने कैलकुलेशन में कुछ गलती करी होगी, ठीक है। सो लेट्स नेक्स्ट क्वेश्चन, समझ में आ गया? हाँ। अब देखो ये क्वेश्चन क्या है, two taps A and B fill a tank in 28 42 minutes. The third tap empties this tank in 42 minutes. If all the three pipes are opened simultaneously, how long will it take to fill the tank? बहुत इजी क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर बता दो, जल्दी से इसका आंसर बता दो। आ गया? नहीं आया। देखो एक ए 28 मिनट, बी 42 मिनट और सी जो है वो माइनस फोर्टी टू, क्योंकि सी जो है, सी इस हौज को पैंतालीस बयालीस मिनट में खाली करता है, है ना। सो बयालीस मिनट में खाली करता है तो 84, यहाँ 3, यहाँ 2, यहाँ माइनस टू। तो आप देखो ये जितना बी ने भरा वो यहाँ पर एफिशिएंसी जो है टू माइनस टू तो जीरो हो गई, और तीनों मिलकर बोला है तीनों नल एक साथ खोल दिए जाए तो हौज को भरने में कितना समय लगेगा, दो माइनस दो जीरो, बचा तीन, तीन को डिवाइड करोगे चौरासी से तो अट्ठाईस ही आने वाला है। सो अपना आंसर हो गया 28 मिनट। क्लियर, समझ में आ गया सबको? यस, ममता, कृष्णपाल, सोनम शर्मा बिल्कुल सही, ठीक है। सो 28 मिनट अपना इसका आंसर हो जाएगा। ओके, चलो आगे चलें, नेक्स्ट क्वेश्चन। <clears throat> हाँ, नल ए किसी हौज को 20 मिनट में भर सकता है, जबकि नल बी 5 लीटर प्रति सेकंड की दर से पानी बाहर निकालता है। ध्यान से देखो सवाल, जब हौज पूर्णतः खाली है और दोनों नल एक साथ खोल दिए जाते हैं तो 100 मिनट में हौज भर जाता है। अब देखो ए किसी हौज को 20 मिनट में भरता है जबकि नल बी 5 लीटर से पानी बाहर निकालता है। ध्यान समझ में आ रहा है? तो मतलब एक तो भर रहा है और दूसरा खाली कर रहा है, पर उसको आपको बोला है कि कितना 5 लीटर प्रति सेकंड की दर से वो पानी बाहर निकाल रहा है। ओके, अब दोनों को अगर साथ में चाल चला दिया जाए तो एक खाली हौज जो है वो 100 मिनट में भर जाता है। तो आपसे बोल क्या रहा है, तो हौज, हौज की क्षमता होगी कि आपको हौज की कैपेसिटी पूछा है, है ना। Then the capacity of the hose. Tap A can fill a tank in 20 minutes while tap B drains water at the rate of 5 liters per second. When the hose is completely empty and both taps are opened simultaneously, the hose is filled in 100 minutes. Then the capacity of the hose will be. समझ में आ रहा है सवाल? तो देखो इसको भी कैसे करेंगे, ध्यान से देखो। जिसको नहीं आ रहा है वो आराम से एक बार देख सकता है, और जिसको आ रहा है वो बहुत इजीली सवाल को, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आराम से कर सकता है। ठीक है, एकदम इजीली कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं होगी। देखो एक बार समझ लो बस। देखो कोई ए पाइप है, है ना, और दूसरा जो है वो क्या है, ड्रेन कर रहा है, मतलब खाली कर रहा है। तो पहला भर रहा है तो दूसरा मैंने इसीलिए माइनस में लिया। देखो ए जो है 20 मिनट में भर सकता है, जबकि बी खाली कर रहा है। ये वाले पार्ट को आखिरी में यूज करेंगे। अब उसके बाद क्या दिया, जब हौज पूर्णतः खाली है तो दोनों नल एक साथ खोल दिए जाते हैं तो 100 मिनट लगता है। अब दोनों नल को एक साथ खोल दिया जाए, मतलब एक भरेगा एक कम करेगा, तो ये 20 में भर रहा है, ये 100 में है मिनट में। तो आप देखो यहां पर एलसीएम आया 100, ये 5 आ गया, ये 1 आ गया। अब देखो 5 में से क्या माइनस किया तो 1 आ गया, तो वही तो बी है। तो बी की वैल्यू आपकी कितनी आ गई, 4 आ जाएगी क्या, मेरे को बताओ। बी की वैल्यू 4 आ जाएगी क्या, है ना। ए 5 है, 5 में से 4 गया, जब भी तो 1 बचेगा। A minus B 1, okay. अब देखो अगर बी इसको पूरे टैंक को खाली करता तो बी को कितना टाइम लगता भाई, 100 बाई 4, कितना टाइम लगता, 25 मिनट्स, 25 मिनट लगता। ठीक है, कितना टाइम लगा बी को, 25 मिनट लगता पूरे टैंक को खाली करने के लिए। अब ये बी को हमने क्यों निकाला, क्योंकि हमें बी का ही दिया है रेट, बी का ही हमें रेट दिया है। वो क्या दिया है देखो, बी 5 लीटर प्रति सेकंड से, 5 लीटर प्रति सेकंड से खाली कर रहा है, तो 5 लीटर प्रति सेकंड और कितनी देर में पूरा खाली कर देगा, 25 मिनट में। 5 लीटर प्रति सेकंड में आपको दिया है और कितनी देर चलेगा बी, आप बोलोगे सर 25 मिनट, तो पहले तो मिनट को इससे क्या करें, इसको सेकंड्स में बना देते हैं, तो 25 इंटू 60 इतने सेकंड चला, और पर सेकंड कितना लीटर पानी खाली कर रहा है, 5 लीटर, ये इससे इंटू कर दो। तो देखो यहां से छह पंचे तीस और 25 दिया 75, तो आप बोलोगे टैंक की जो क्षमता है वो 7500 लीटर है। बात समझ में आई कि नहीं आई?
अरे आ गया समझ में तो मेरे को कमेंट भी कर दिया करो। देखो आंसर होगा इसमें सेवन फाइव डबल जीरो लीटर। क्या किया देखो, ए भर रहा था बीस मिनट में भर रहा था, ये भी ध्यान रखो। हाँ बिल्कुल सही राजेंद्र, ए बीस मिनट में भर रहा था, बीस लिख लिया, दोनों साथ में। अब बी जो है वो खाली कर रहा है, इसलिए मैंने बी को यहां माइनस लिया। बी खाली कर रहा है कितनी देर में, सौ में, तो दोनों का एलसीएम लिया, हंड्रेड आ गया, बीस पंचे सौ, सौ एकम सौ, तो पांच ए है, कितना माइनस करूं कि एक आ जाए तो आपको बी मिल गया चार, तो मतलब बी जो है वो हंड्रेड बाई फोर करोगे तो बी जो है टोटल टाइम कितना लिया टैंक को खाली करने में, आप बोलोगे ट्वेंटी फाइव मिनट्स। और बी कितनी रेट से पानी निकाल रहा है, पांच लीटर प्रति सेकंड से, तो पांच लीटर प्रति सेकंड से पानी को खाली कर रहा है तो पच्चीस मिनट, तो पहले तो सेकंड में कर लिया, मिनट को साठ से गुणा कर दिया, तो पच्चीस इंटू साठ, इतने सेकंड्स में ये एक सेकंड में पांच लीटर पानी खाली कर रहा है, तो इतने सेकंड में पूरा टैंक खाली कर देगा, तो पूरा टैंक खाली हो जाएगा, तो मतलब टैंक की क्षमता आ गई पचहत्तर सौ लीटर। समझ में आ गया ना सबको? सो इसका आंसर हो जाएगा अपना सेवेंटी फाइव हंड्रेड लीटर। क्लियर? सो एक ही तरीका है, बस आपको सोचना है, पूछ क्या रहा है मुझसे, आपको क्लियर होता जाएगा चीज, ठीक है, आपके दिमाग में बैठता जाएगा। नेक्स्ट आगे कहता है किसी बर्तन को नल ए चार मिनट में भरता है जबकि दूसरा नल बी उसे पांच मिनट में खाली कर देता है। यदि दोनों नलों को साथ खोला जाए और बर्तन खाली हो तो वह कितनी देर में भर जाएगा? बड़ा आसान क्वेश्चन, चार पंचे बीस, पांच चौको बीस, बीस ही आंसर होगा इसका। देखो आप भी एकदम, मैंने बोला ना कुछ कहीं कहीं पे पेन चलाने की भी जरूरत नहीं होती है, वो ऐसे ही सवाल है वो, इसलिए because देखो शिवांगी शर्मा ने मुझे आंसर भी दे दिया, प्रवेश मारू ने भी आंसर दे दिया, क्योंकि आपको सीधा दिख गया ना कि यहां पर आपको एक चीज तुरंत क्लिक कर गई कि दोनों का साथ में पूछा है मुझे, तो दोनों का साथ में पूछा तो मुझे पता है चार और पांच का एलसीएम भी बीस आएगा, चार पंचे बीस, पांच चौको बीस, दोनों का डिफरेंस एक भर रहा है एक घट, तो एक आ जाएगा, एक को बीस से डिवाइड करोगे तो बीस आ जाएगा। यही आपने सबने किया। सो ए जो है वो चार मिनट में, बी जो है वो माइनस पांच मिनट में खाली कर रहा है। बीस एलसीएम ले लिया, चार पंचे माइनस चार, तो देखो दोनों साथ में चालू करोगे तो एक पार्ट में ए तो पांच भर रहा है पर बी चार खाली कर दे रहा है, तो टोटल पानी कितना भर रहा है, एक यूनिट। तो टोटल एक यूनिट एक घंटा दिया मिनट दिया, एक मिनट में एक पार्ट भर रहा है, तो टोटल बीस पार्ट को भरने में कितना टाइम लगेगा, बीस मिनट। सो आंसर बीस मिनट। क्लियर? क्लियर है, सबने दे दिया आंसर, वेरी गुड। तो ये सवाल तो नहीं छोड़ेंगे कोई, सर इतना आसान सवाल है इसे कैसे छोड़ दें, सबसे पहले देंगे। नेक्स्ट, ये भी आसान है।
देखो, एक विद्युत पंप किसी टंकी को तीन घंटे में भर सकता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण वह साढ़े तीन घंटे में भरा जाता है। समझ में आया? समझ में आ रहा है ना क्या करना है इसमें? यदि टंकी पूरी तरह भरी हो और पंप भी बंद हो तो टंकी कितनी देर में खाली हो जाएगी? तो मतलब आपको क्या निकालना है, जो छेद है वो किस रेट से कितने देर में पानी को खाली कर रहा है, वो आपका निकलेगा इस पार्ट से। समझ में आ रहा है? बहुत बढ़िया राजेंद्र मीणा, वेरी गुड। 21 घंटा है मिनट है, आवर, हाँ बिल्कुल सही, 21 आवर सही होगा, ठीक है, पहले नंबर में। वेरी गुड राजेंद्र मीणा, बहुत बढ़िया। सो देखो इस सवाल को भी क्या है, एक विद्युत पंप है वो तीन घंटे में भर रहा है। सो एक विद्युत पंप तीन, तो एक पंप जो है वो तीन घंटे में, और छेद होने के कारण, लीक होने के कारण टैंक में, तो लीक क्या करेगा, पानी को खाली करेगा। तो ये टैंक, ये ये नल तो चालू है, पर लीक होने के कारण उसको साढ़े तीन घंटे लगे, है ना, उसको साढ़े तीन घंटे लगे। तो साढ़े तीन घंटे यहां पर 21 एलसीएम ले लो, तीन सत्ते इक्कीस और सात तिया इक्कीस और दो छह, ये छह आ गया। सो देखो ये ए सात है, क्या माइनस करोगे कि छह आ जाए, तो लीक का आपको निकल गया एल लीक जो है वो एक पार्ट खाली कर रहा है पर घंटे, एक पार्ट कितने का, 21 का। तो अब नल बंद कर दिया, नल नहीं भर रही, नल नहीं चालू है, तो एक लीक तो पर रहेगा, लीक जो छेद है वो टंकी में, उससे एक पार्ट पर घंटे में खाली हो रहा है, तो टोटल पार्ट 21 घंटे में खाली हो जाएगा। सो अपना आंसर क्या हो जाएगा, 21 आवर्स, 21 घंटे में। समझ में आया सबको, क्लियर है? 21 घंटे में अपना लीक जो है उसको पूरी टंकी को खाली कर देगा। यहां पर यह चीज ध्यान रखना, पंप बंद है इसलिए जब 21 घंटे में खाली हो जाएगा। आगे चले ना, सबको क्लियर है, सबने दे दिया आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, एक टंकी एक नल से चार घंटे में भरी जा सकती है, जबकि दूसरे नल से यह नौ घंटे में खाली की जा सकती है। यदि दोनों नल एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी? अरे फिर से वैसा ही, फिर से वैसा ही सवाल। फोर घंटे में, फोर आवर्स में भरी जा सकती है। नाइन फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, नाइन फोर जा thirty six, nine minus four five, thirty six by five, seven point two. हाँ आ गया आंसर मेरे ख्याल से, सभी यही करेंगे। अब देखो जहां पर पेन नहीं चलाना है वहां पर आपको पेन बिल्कुल नहीं चलाना है, जहां पर पेन नहीं चलाना है वहां पर एकदम सख्त मना है भाई, सख्त मना, एकदम चलाना ही नहीं है पेन। सो, मेरे ख्याल से आप लोगों को एक कॉन्फिडेंस आया होगा कि हाँ यार railway का पेपर, और जिसने नहीं भरा है वो सोच रहा होगा यार क्यों नहीं भरा, मुझे ध्यान ही नहीं था सर, क्या बताएं, दो तीन साल पहले फॉर्म, दो साल पहले फॉर्म आया था उसका, ट्वेंटी चल रहा है ना, नाइनटीन में आया था उसका फॉर्म, नाइनटीन में ध्यान ही नहीं था सर। कॉलेज वॉलेज में कई लोग तो ग्रेजुएशन चल रही होगी, फाइनल ईयर में होंगे कई लोग, कई लोग रिसेंटली ग्रेजुएट हुए हैं, हाँ नहीं होगा ऐसे, पर वो ट्वेल्व बेस भी भर सकते थे उस पेपर। सो, एक नल चार घंटे में, दूसरा खाली कर देता है नौ घंटे में, है ना। सो, कितना आ गया थर्टी सिक्स, फोर नाइन जा नाइन फोर जा, नौ में से चार गया पांच, पांच पार्ट भरा जा रहा है। थर्टी सिक्स को कितने देर में भर देगा, थर्टी सिक्स बाई फाइव। और देखो आंसर पॉइंट में दिया है पांच सत्ते पैंतीस, पांच दूनी दस, सात पॉइंट दो आवर, जो कि मेरा आंसर हो गया ए, सात पॉइंट दो आवर। हाँ देखो सोनम शर्मा, यस सर नहीं भरा, देखो ट्वेल्थ बेस्ड भरा था, भरा था, बिल्कुल सही ममता, कोई दिक्कत नहीं। तुम लोग बहुत अच्छा कर रहे हो यार, मैं तुम्हें झूठ नहीं बोलूँगा। जैसे कई बच्चे मेरे साथ हैं जो बहुत ही अच्छा, जैसे शिवांगी, सोनम, प्रवीण, उसके बाद जितेंद्र, कृष्णपाल, जो भी हैं, जो भी आंसर्स दे रहे हैं बहुत बढ़िया कर रहे हो आप लोग, ठीक है। अमन, अमन जो है वो भी रहता है, और भी हैं कुछ कुछ बच्चे। सो, बढ़िया कर रहे हो आप लोग, बस फोकस्ड रहो जब तक नौकरी ना मिले। देखो बहुत सारे बर्डन्स आएंगे, बहुत सारा टाइम आएगा जब आप बहुत ज़्यादा लो फील करोगे, क्योंकि सरकारी नौकरी लेना it's not an easy task आज की रेट में। सिर्फ ये नहीं है कि पढ़ना पढ़ने से हो जाए, देखो पेशेंस चाहिए, नौकरी लगने का टाइम चाहिए, फॉर्म भरो। अगर आपको बहुत जल्दी नौकरी चाहिए तो you can go for banks, you can go also for, अगर आपको और अच्छी जॉब भी चाहिए तो आप आईएएस के लिए जाओ, पर मैं जल्दी नहीं बोल सकता उसमें क्योंकि उसमें बहुत टाइम भी लग जाता है। कई सारे लोग, कई लोगों का पहला अटेम्प्ट में बहुत ही कम बच्चे होते हैं जिनका निकलता है, they are very excellent in studies, ठीक है। हाँ, कोई बात नहीं। तो पहले तो ये सोचो कि जाए कैसे, जाना कैसे है। railway चालू तो कर दिया है पर डर तो लगता है ना। अभी सेंटर्स देखो कहाँ कहाँ आता है। अभी एक ऑप्शन ये भी तो चल रहा है ना ट्रेंड में, आज इलेवन ए एम अपना जो ग्यारह बजे, ग्यारह बजे भी ट्वीट करने का था, तो उसमें ये भी था कि हम अपने अकॉर्डिंगली एग्जाम सेंटर्स ले सकें जो हमारे घर के पास हो, तो वो भी एक था, तो आप लोग को शायद मिल जाए। सो देखो ये वाला सवाल देखो, दो इंच वाल, दो इंच व्यास वाले पाइप के नियमित जल बहाव से एक पानी की टंकी एक घंटे में भरती है। यदि नल का व्यास चार इंच हो तो उसी टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? Regular water flow of a two inch diameter pipe fills a water tank in one hour. If the diameter of the tap is four inches, how long will it take to fill the same tank? बोलो भाई इसका आंसर क्या होगा? अब ये सोचने वाला सवाल है, सोच लोगे एक लाइन पर आंसर दे दोगे, नहीं सोच पाओगे तो फिर लीव कर दो। दो ही ऑप्शन है इसमें, सोच लो तो आंसर, नहीं आया तो लीव। यस बोलो क्या होगा इसका आंसर, है ना, जल्दी से बोलो। हाँ राजेंद्र मीणा बिल्कुल सही, thirty minutes is absolutely correct बेटा। अब ये कैसे, अरे भाई सोचो ना, भाई आपने एक डायामीटर का पाइप लिया, ठीक है, डायामीटर का पाइप लिया, मान लो ये पाइप से पानी निकल रहा है, इसका डबल कर दिया तो टाइम ज्यादा लगेगा या कम लगेगा? कम लगेगा ना। अब डायामीटर जब दो गुना बढ़ा दिया आपने तो टाइम जो है वो आधा हो जाएगा। समझ नहीं पा रहे हो आप। सोनम शर्मा तुमने ज्यादा सोच लिया, तुमने एरिया के हिसाब से कैलकुलेट कर लिया है ना, एरिया पे दिमाग चला गया, बट एरिया में नहीं जाना है अभी, मैंने बोला ना बस सोचने वाला है। देखो ये डायामीटर है, मान लो ये मेरा पेन, इसका डबल कर दोगे तो पानी उतना ही तो आएगा ना, डबल जितना आ रहा है। तो सोचने वाला सवाल है, इसका आंसर थर्टी मिनट्स बिल्कुल सही है। ये डायामीटर है, इसको आप डबल कर दोगे, डबल कर दोगे तो एरिया तो बात अलग हो गई ना, ये इस एरिया से इतने पार्ट से पानी आ रहा है ना, तो वो आप बस डबल तो डबल कर दोगे तो आधा घंटा, मतलब पहले आपका एक घंटा लग रहा था, अब उसका आधा हो जाएगा तो आधे घंटा टाइम लगेगा, ठीक है। सो चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट, एक पाइप, एक पाइप, हाँ एक पाइप किसी Cistern को, विक्रम मीणा, एक पाइप किसी Cistern को 12 मिनट में भर देती है, तो पाइप भर देती है, भर देता है यार, ठीक है। दूसरी दूसरी पाइप 15 मिनट में भर देती है, परंतु तीसरी पाइप इसे 6 मिनट में खाली कर सकती है। शुरू में प्रथम दो पाइपों को 5 मिनट खोला गया और फिर तीसरे पाइप को भी खोल दिया गया। Cistern कितने समय में खाली हो जाएगा बताओ? एक पाइप किसी Cistern को 12 मिनट में, दूसरा पाइप 15 मिनट में, परंतु तीसरा पाइप 6 मिनट में। 12 पंचे साठ, पंद्रह चौको साठ, पाँच और चार नौ और ये दस माइनस का खाली करने वाला है। शुरू में प्रथम दो पाइपों को पाँच मिनट खोला गया तो बारह पंचे पंद्रह चौको नौ पंचे पैंतालीस, सर पैंतालीस है क्या? पैंतालीस मिनट, सो बिल्कुल सही। सो बताओ भाई क्या है आंसर? ऐसे तो मेरे मुंह से निकल गया। शिवांगी शर्मा बोलेगी मुझे सर आप आंसर मत बताया करो, हमें करने दिया करो पहले, और भी लोग होंगे सर हम करेंगे। दिलीप मीणा बेटा कहाँ हो तुम, पहले नंबर में आंसर दे रहे थे तुम। यस हाँ शिवांगी शर्मा ने दे दिया 45 मिनट्स, अब ठीक है। सो, और भी लोग, दिलीप मीणा, जितेंद्र सिंह आ गए, राजेंद्र मीणा वेरी गुड, राजेंद्र मीणा भी लीड में चल रहे हैं एकदम। रिजवान, कृष्णपाल, सोनम शर्मा, प्रवीण शिल्ली, बिल्कुल सही। दिलीप मीणा। देखो एक चीज मैं बताता हूँ आपको, कल जब मेरी क्लास होगी, कल मेरी क्लास रहेगी आपकी मैराथन, है ना, उसमें मैं सीजीएल का जो 17 के जो हार्डेस्ट पेपर हैं वो करा रहा हूँ। उसमें मैं आपको एक चीज़ और सिखाऊंगा, वो क्या है, टाइम मैनेजमेंट। आप देखोगे कि उसमें बच्चे एक गलती करते थे, वो ये कि मुश्किल क्वेश्चंस में फंस गए, क्या हुआ, टाइम वेस्ट हुआ, इजी क्वेश्चंस रह गए, आराम से मुश्किलों में, मुश्किल क्वेश्चंस में अटक गए और इजी क्वेश्चंस छोड़ दिए। कितना बुरा हुआ। ये चीज समझनी है आपको। वहां पर भी Time_and_Work के ऐसे ही क्वेश्चंस हैं, ऐसे ही सेम टू सेम। एटीन्थ में भी कुछ एक दो क्वेश्चंस होते हैं Time_and_Work वगैरह के जो कठिन बनते हैं, वैल्यूज बदल दी जाती है बस ssc, ssc के पेपर्स में, ठीक है। बैंक्स के पेपर में भी वैल्यूज बदल दी जाएंगी, थोड़ी कठिन बना देंगे, थोड़ा कैलकुलेशन आपसे कराएंगे, और कोई बात नहीं है। सो यहाँ पर बारह मिनट में, यहाँ पर पंद्रह मिनट में, और तीसरा छह मिनट में खाली। साठ, पांच, चार और दस। अब देखो ये दोनों जो है पांच और चार नौ, इनको दोनों को साथ में पांच मिनट तक खोला गया, तो पांच चार नौ, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, इतना टैंक भर दिया था, इतना टैंक भर दिया, और फिर तीसरा पाइप को भी खोल दिया गया। अब तीसरा पाइप को खोल दिया तो पांच चार नौ माइनस दस एक, मतलब एक पार्ट खाली हो रहा है पर मिनट, एक पार्ट पर मिनट खाली हो रहा है, तो पर मिनट खाली हो रहा है तो टोटल कितना लगेगा, फोर्टी फाइव मिनट्स खाली हो जाएंगे। अच्छा सोनम शर्मा, इससे पहले वाला क्वेश्चन तो अभी क्यों पूछती हो, मुझसे पहले बता दिया करो ना। चलो मैं बता देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। कॉन्सेप्ट देखो, अरे बेटा सोचो ना, बस ये सवाल कॉन्सेप्ट इसलिए है कि देखो ये डे, डे, ये डाया है, ये आपका पूरा डाया है, मतलब सपोज करो ये कोई है, इसको डबल कर दूंगा तो पानी भी तो दुगना आएगा ना, बस वही तो मैं कह रहा हूँ, समझो थोड़ी बात को। तुमने एरिया वाला पार्ट जो है उसको इतना डिटेल में मत जाओ अभी, अभी बस ये सोचो कि बस तुम्हें अभी भूल जाओ। अभी मैं इसको जब Time_and_Work को लेकर आऊंगा कॉन्सेप्ट, तो मैं सारा कुछ अच्छे लेवल के डाया वाले क्वेश्चन जब कराऊंगा ना, जब समझ में आए। अभी बस ये सोचो कि ये डबल डायामीटर डबल कर दिया तो टाइम आधा लग जाएगा, बस ये सोच के चलो अभी, ठीक है। अरे होते हैं क्वेश्चंस, नहीं होते, कौन बोला तुमको राजेंद्र मीणा? मेरे साथ पढ़ तो रहे हो तुम, अभी अभी रिसेंटली आए हो क्या तुम मेरे साथ? अगर कंटिन्यूटी में देखो, हमने परसेंटेज के क्वेश्चंस किए, हमने अलजेब्रा एवरेज के क्वेश्चंस किए, ज्योमेट्री मैंने पढ़ाई है, ज्योमेट्री के क्वेश्चंस किए, उसके साथ साथ मेरे साथ जो बच्चे मैराथन क्लास में आते हैं क्वेश्चंस करते हैं, वो क्वेश्चंस हम साथ में करते हैं, ठीक है। सो बहुत ही आराम से बस एक तो ये निकालो कि नहीं होते हैं क्वेश्चंस, होंगे, ये दिमाग से रखो, बस प्रैक्टिस थोड़ी और ज़्यादा करनी है, अगर नहीं भी हो रहे हैं तो होंगे, ये नहीं बोलो कि नहीं होते हैं। देखो मैं आपको कल आपको दिखाऊंगा सेवनटीन के मेंस के क्वेश्चन, अगर आप आओगे, क्योंकि मेंस के क्वेश्चन देखते ही लोग भागते हैं पहले तो, क्योंकि यहाँ पर मेरे साथ रहते हैं अच्छे खासे ऑनलाइन, वहाँ पर जब मैं आता हूँ सो वहाँ पर बच्चे रहते ही नहीं, क्योंकि अरे मेंस वेंस अभी तो प्री कर लें, बट मैं आपको पैटर्न समझाता हूँ वहाँ पर, मेरा मेन मकसद वही है, ठीक है, कि वहां पर समझो आपकी क्या कह रहा है। अब देखो ये क्वेश्चन क्या है, यदि पंद्रह मिनट में टंकी का तीन बटा सोलह भाग भर जाता है तो शेष टंकी कितने समय में भरेगी? बिल्कुल सही जवाब Jitendra Singh and Krishnapal Chaudhary, very good, बहुत जल्दी पिक किया तुमने क्वेश्चन, दिलीप मीणा ने भी, ठीक है। पंद्रह मिनट में, <clears throat> अब देखो।
पंद्रह मिनट में तीन पार्ट भर गया। ध्यान से देखो। सो यहां पर देखो पांच और एक से तीन पंचे पंद्रह, तीन एकम एक, मतलब पांच मिनट में एक पार्ट भर जाएगा, है ना। और टोटल सोलह में से तीन गया, तेरह पार्ट और भरना, यही बना शेष टंकी कितने समय में भरेगी, तो शेष कितना है तेरह, इंटू तेरह कर दो, इंटू तेरह इधर कर दो, तो तेरह पार्ट आपका पैंसठ मिनट में। और देखो दूसरी चीज जो सोचने वाली थी वो ये थी कि यहाँ पर सोलह में से तीन गया ना तो तेरह, तो तेरह का ही मल्टीपल रहेगा ऑप्शन में, वो एक ही है, बस बिना सोचे समझे भी लगा के निकल सकते हो, ठीक है। सबका ही आंसर आ चुका है, सो मैं ज्यादा नहीं समझाऊंगा इसको। सिक्सटी फाइव मिनट्स आप लोगों का, एक पंद्रह मिनट में तीन पार्ट, पांच मिनट में एक पार्ट, पैंसठ मिनट में तेरह पार्ट भर देगा। ओके नेक्स्ट। हाँ, सो मैं जो बता रहा था आप लोगों को वो ये कि आप लोगों को एक तो ये निकालना है और मेंस के क्वेश्चंस को भी देखो अच्छे से, एक दिमाग को खोलो साथ साथ में, जितना ज़्यादा दिमाग खुलेगा, जितने आप क्वेश्चंस करोगे, जितना मेरे को जब मैं पढ़ता था, जब मेरा टाइम था तो मैं फ़ोन में भी वो आता ना, एक शीट आती है जो अपने वर्ड्स के अपन फ़ोन में भी लिख सकते हैं, कहीं बैठे हैं पेन कॉपी नहीं है, फ़ोन में भी सॉल्व कर दिए। तो ये होना चाहिए आप लोगों के साथ भी कि आपके, आपके अंदर मतलब एक जुनून होना चाहिए कि मेरे को पेपर निकालना है, उसके बीच में आपका कोई नहीं रहना चाहिए, एक्सक्यूजेस कुछ नहीं आना चाहिए, सब बस जब तक नहीं लगे ना, जब तक लगे कि हाँ यार मुझे करना है, जब तक आपके अंदर से देखो कई बच्चे मैंने देखे हैं जो इस तरीके के होते हैं कि जैसे पेपर्स नहीं हो रहे हैं तो ब्लेम कर रहे हैं, तो उनमें से मैं भी आपको और भी बच्चे बताता हूँ। कई बच्चों में से आप देखोगे मैक्सिमम बच्चे जो वो हैं जिनकी अभी प्रिपरेशन उस लेवल तक की नहीं है। हाँ पर ठीक है, प्रोटेस्ट इसलिए हो रहा है बिकॉज टाइम से कोई चीज़ होती नहीं है, वो होना ज़रूरी है, वो बहुत ज़रूरी। बट मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि आप लोग पहले अपने अंदर से ये आवाज़ आए ना कि मैं अब निकाल सकता हूँ पेपर, मेरे को अब है अपने आप पे कॉन्फिडेंस, बहुत ज़रूरी है। जब तक ये अंदर से नहीं आए ना, लगे रहो लगे रहो, ये बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। सो दो पाइप एक टंकी को क्रमशः दस मिनट में, दूसरा तीस मिनट में भर सकते हैं और एक नल टंकी को बीस मिनट में खाली कर सकते हैं। ओके, साठ ये हो गया। ओके, यदि तीनों नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी को भरने में कितना, अरे यार ये यही सवाल है क्या, छह दो आठ में से तीन गया पांच, बारह मिनट, तो ऑप्शन है ही नहीं, तो इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दीज। बारह मिनट सबका आंसर आ गया, वेरी गुड। सो सिक्सटी अपॉन में फाइव, ये हो गया ट्वेल्व मिनट।
ठीक है, सो 12 मिनट हमारा आंसर डी ऑप्शन होगा, नन ऑफ दिस। बिल्कुल सही, एल्केश मारू नया बंदा है अपने पास। ठीक है, तो देखो यही चीज मैं आपको बता रहा हूं कि जो आपको समझने वाली बात है ना वो यही है कि आप अपने दिमाग से निकालो और प्रैक्टिस करो और नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा लगाओ। Maths हमेशा प्रैक्टिस मांगता है। जैसे मैंने आपको देखो तरीके, आ, मैं एक चीज़ और बताना भूल गया कि आप लोगों से मेरे को एक चीज़ पूछनी थी, क्या आप लोग अब जो मैंने square roots, cube roots, square निकालना, क्यूब लगाना, वो क्या यूज़ कर रहे हो आप लोग? अब आपको अच्छे से बैठा है कि नहीं दिमाग में? आप यूज करने लगे हो कि नहीं लगे हो? अच्छे से लगे हो ना आप, कि नहीं लग रहा है कि बस उस दिन बस कॉन्सेप्ट में मजा आया, फिर जब सवाल आते हैं आपके क्वेश्चंस करने के लिए आप एकदम ट्रेडिशनल में चले जाते हो, है ना? तो वो चीज़ फिर कोई फायदा ही नहीं है जब आप अप्लाई नहीं कर पाओ। तो अप्लाई करना अभी चालू कर दो उनको। ये सवाल देखो, ऐसा ही एक सवाल अभी मैंने कराया था आपको। एक टैंक की तली में एक छेद पूरे टैंक को छह घंटे में खाली कर सकता है। चार लीटर प्रति मिनट की दर से एक पाइप टैंक को भरता है। अब भरने वाला पार्ट है। जब टैंक पूरा भरा हो तो पाइप को खोल दिया जाता है तथा टैंक छेद द्वारा आठ घंटे में खाली हो जाता है। तो टैंक की क्षमता क्या है? ठीक है, तो देखो अगर सिर्फ टैंक की तली में छेद है तो वो सिर्फ छेद है तो छह घंटे में पानी। बिल्कुल सही जवाब सोनम शर्मा, पिक कर लिया तुमने एकदम क्वेश्चन को, जैसे मैंने आपको पहले वाला पार्ट बताया था। सो, एक जो टैंक है तली में एक छेद को पूरे टैंक को छह घंटे में खाली कर सकता है। ओके, चार लीटर प्रति मिनट की दर से एक पाइप टैंक को भरता है। अब ध्यान से देखो, ये सवाल वैसा ही है जैसा अपन कर रहे थे। ठीक है, अब यहाँ पर एक टैंक जब खाली है, मतलब लीक जो है, मतलब ये लीक जो है वो छह घंटे में खाली कर देता है। ओके, है ना। अब बोल रहा है कि जब टैंक पूरा भरा हो तो पाइप को खोल दिया जाता है और तथा टैंक छेद द्वारा आठ घंटे में खाली हो जाता है। सो आठ घंटे में खाली हो जाता है, पाइप भी खुला है, मतलब नल भी चालू है और छेद भी है, दोनों मिलकर चल रहे हैं, तो आठ घंटे लगे हमें। ठीक है, तो ये वाला पार्ट मैंने आपको बोला है चार लीटर प्रति मिनट वाला पार्ट अभी छोड़ते हैं। ठीक है, इसको बाद में लास्ट में देखते हैं। सो ये मान लो ये आपको इस बार लीक लिया, ये ये आपका टैप आ गया, ये नल आ गया, ठीक है, चलो वही ले लेते हैं एक साथ। तो ये आपका छेद है, छेद छह घंटे में, और अगर ये पॉजिटिव ले रहा हूं तो जो नल भर रहा है वो नेगेटिव में लो गया। सो ए माइनस टैप, ये दोनों मिलकर आठ घंटे लिए, है ना, आठ घंटे लिए। ओके, अब दोनों का एलसीएम ले लो, चौबीस, सिक्स फोर जा एट थ्री जा। सो देखो ये अगर अकेला छेद होता तो वो चार पार्ट खाली करता पर घंटे में, और ये टी मतलब इसकी वजह से एक, तो टी की वैल्यू एक, मतलब नल जो है वो एक पार्ट खाली कर रहा है पर घंटे में, एक पार्ट खाली कर रहा है। तो अब देखो चार लीटर प्रति मिनट से वो खाली करेगा, भरेगा नल को। सो यहां पर आप देखो इसको टोटल कितना टाइम लगेगा, 24 आवर, क्योंकि यहां पर 6 घंटे और 8 घंटे थे, तो 24 बाई 1 24 आवर। तो अब 24 और मिनट में चेंज कर दो 60 मिनट, इतना इसको टोटल टाइम लगेगा टैंक को भरने में। और ये कितना पाइप चालू कर रहा है पर मिनट, आपको दिया है 4 लीटर प्रति मिनट, इंटू आप 4 कर दो, ठीक है। तो देखो छह चंग चौबीस, चौबीस चौबीस, फाइव पांच सौ छिहत्तर और जीरो, तो इतना पानी वो 5760 लीटर। बिल्कुल सही जवाब सबने दे दिया, शिवांगी ने, सोनम ने, राजेंद्र मीणा ने, ममता तुमने भी दे दिया, ओके, दिलीप मीणा, रिजवान, जितेंद्र, प्रवीण, ओके, ठीक है, समझ में आया। मतलब ये आपका छेद था, 6 घंटे में खाली कर दे रहा था, और अगर आप नल भी चालू कर देते हो भरी टंकी में, सो ये तो आपका छेद तो खाली कर ही रहा था, बट टैंक से पानी भरा भी जा रहा था, तो इसलिए मैंने नेगेटिव लिया। तो 8 घंटे लगे, 4 और 3, तो ए तो अकेला 4 था, उससे क्या माइनस किया तो 3 आ जाए, तो टैंक मतलब जो ये नल है, टैप जो है वो एक घंटे, एक पार्ट एक घंटे में खाली कर रहा है, तो टोटल कितना टाइम लेगा वो 24 घंटा। और टैप में पानी किस रेट से आ रहा है, 4 लीटर प्रति मिनट से, तो भाई कितना टाइम लगा उसको टैंक भरने में, 24 घंटे। तो 24 घंटे मिनट में चेंज कर लो, 24 इंटू साठ और इंटू 4 कर दो, 5760 अपना लीटर, इतना इसमें पानी का क्षमता है, पानी की कैपेसिटी है, ओके, टैंक की कैपेसिटी है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। हम्म, नेक्स्ट क्वेश्चन है 10 टूटिया, ठीक है, जिनमें से एक ही दर से पानी प्रवाहित होता है, टूटी बोलते हैं ना अपने में, एक टैंक को 24 मिनट में भर सकती है। यदि 2 टूटियां खराब हो जाए तो शेष टूटियों को टैंक को भरने में कितना समय लगेगा, बताओ, है ना। अब ये भी सोचना है आपको, बताओ क्या होगा। दस ten taps in which water flows at the same rate, सारी टंक, सारी जो टूटियां हैं वो एक ही रेट से पानी भर, पानी फ्लो करती है। Can fill a tank in 24 minutes. 2 taps are not working, how much time will it take to fill the remaining tank. बिल्कुल सही जवाब विश्वजीत कुमार। देखो इस सवाल को भी मैं वही बताऊंगा, बाद में कॉन्सेप्ट पे आएंगे तो मैं बताऊं। तो देखो यहां पर आपको डेटा क्या दिया है, आपको डेटा दिया है कि 24 मिनट्स, ठीक है। सो मान लेते हैं ये जो 10 टैप्स हैं ये 24 मिनट ली, मैंने इसी का एलसीएम ले लिया, इनकी एफिशिएंसी आ गई 1, मतलब 10 टैप्स की 10 टूटियों की एफिशिएंसी आ गई एक, एक आ गई, तो एक टैप की एफिशिएंसी क्या हो जाएगी 1/10, और 2 बंद हो गई तो 2 मतलब 8 बची, 8 की कितनी हो जाएगी 8 बटे में 10। अब 8 बटे में मतलब 8 टूटियां कितने देर में भरेगी, 24 बटे में 8 इंटू 10, ये कर दो।
एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो हम बोलेंगे थर्टी मिनट में भर देंगी। समझ में आया? सबने कर भी दिया। तो आपका दिमाग इस तरीके से दौड़ने लग गया होगा। टेन टैप्स ट्वेंटी फोर मिनट्स, यही डेटा दिया ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फोर, तो एक टैप का क्या हो गया one by ten, eight taps बची, दो बंद हो गई, eight by ten. Eight taps कब भरेंगी? ट्वेंटी फोर से डिवाइड कर दो, eight by ten, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर, थर्टी मिनट्स आपके लगेंगे। ओके, समझ में आया? थर्टी मिनट्स। देखो फिर से बता देता हूं दिलीप मीणा, देखो टेन, दस टूटिया है ना, हाँ फिर से बता, दस टूटिया चौबीस मिनट, मेरे को जो डेटा देता है मैं उसी को यूज कर लेता हूँ। चौबीस चौबीस एलसीएम, टोटल वर्क हो गया चौबीस, मतलब दस टैप एक पार्ट भरती है, और क्या, क्या था आपका यूनिट मिनट, एक पार्ट एक मिनट में भरती है, तो भाई एक टैप कितना भरेगी? सबका एक ही बराबर है ना, आपको बोला ना जिनमें से एक ही दर से पानी प्रवाहित हो रहा है, तो एक ही दर से पानी प्रवाहित हो रहा है तो एक टैप कितना हो जाएगा, एक बटा दस पार्ट भरेगी पर मिनट, और आठ टैप कितना भरेगी, आठ बटा दस पार्ट। अब यहां बोलता है कि यदि दो टूटियां खराब हो जाए, दो खराब हो गई, तो मतलब आठ टैप बची ना, तो आठ टैप चालू करेंगे तो आठ टैप को कितना टाइम लगेगा, चौबीस बटे में आठ बटा दस, तो दस ऊपर घूम के आ गया, आठ तिया चौबीस, तो तीस मिनट लग जाएंगे। समझ में आ गया दिलीप मीणा? कमेंट करके बता दो मुझे, नहीं आया तो मैं वापस समझा दूंगा। ओके नेक्स्ट, हाँ आगे चलते हैं। Dilip Meena, I am waiting for your response. Okay so एक टंकी ना नौ घंटे में भरती है, लेकिन यदि उसके पेंदे में लीक हो तो वह दस घंटे में भरती है। अगर टंकी भरी हुई हो तो उसके इसकी लीक उसे कितने दर में खाली कर देगी? ठीक है, A tank fills in 9 hours, but if it leaks into the bottom, it fills in 10 hours. If the tank is full, how long will it leak to empty it? बिल्कुल आसान। Into the bottom, it fills in 10 hours. अगर लीक है बॉटम में, हाँ बिल्कुल सही विश्वजीत कुमार, बहुत बढ़िया, बिना पेन चलाए वाला क्वेश्चन है। सो, अगर टैंक में नल है वो तो नौ घंटे ले रहा है, पर अगर लीक के साथ हम देखें तो वो दस घंटे का टाइम लगा। तो यहां एलसीएम ले लो टेन और नाइन, तो ये टेन ए था, उससे क्या कम किया, एक पार्ट हो गया लीक का, एक मतलब लीक जो है वो एक पार्ट खाली कर रहा है प्रति घंटे, तो कितना टाइम लगेगा उसको पूरा खाली करने में, हम बोलेंगे 90 आवर्स। क्लियर, 90 आवर्स उसको पूरा खाली करने में टाइम लग जाएगा। सबका आंसर सही है, करेक्ट है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 20 क्वेश्चंस हो चुके हैं अपने, ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन। यस, नल, एक नल किसी टंकी को 25 मिनट में भर सकता है तथा दूसरा नल उसे 50 मिनट में खाली कर सकता है। यदि दोनों नलों को साथ साथ एक ही समय खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भरेगी? हाँ प्रवीण चिल्ली, बहुत बढ़िया पकड़े हो तुमने। सो पच्चीस दूनी पचास, पचास एकम पचास।
तो दोनों को साथ में बता दो आंसर। हाँ शिवांगी ने दे दिया। हाँ मैं बोलने वाला था, मैंने बोला चलो आ ही गया। दिलीप मीणा फिफ्टी, ठीक है। सो एक नल बिल्कुल सही है, सभी दे देंगे आप जल्दी से फिफ्टी। हाँ कृष्णपाल चौधरी का भी आ गया, बस फाइव छोटा बना दिया उसने। ममता सही है, विश्वजीत, सबका आ गया। तो एक एक नल किसी टंकी को 25 मिनट, दूसरा माइनस पचास मिनट में खाली करती है। पचास एलसीएम, ट्वेंटी फाइव टू जा फिफ्टी वन जा, टू माइनस वन, एक पार्ट भरा जाएगा, दोनों चालू हैं तो पचास मिनट लग जाएगा आपका। So D option absolutely correct. देखो ऐसे सवाल आते हैं आपके railway में, इजी क्वेश्चंस है ना। चलें आगे नेक्स्ट। हाँ अब देखो यहाँ पर याद आ गया, शेष है ना यहाँ। सो दो न, दो नलियां P तथा Q एक टंकी को क्रमशः बारह तथा पंद्रह मिनटों में भर सकती है। यदि उन दोनों को एक साथ खोल दिया जाए और तीन मिनट बाद पहली को बंद कर दिया जाए तो शेष टंकी को भरने में कितना समय लगेगा? अल्केश मारू फिफ्टी बाई टू माइनस वन। हाँ हाँ सही है Alkesh Maru, fifty is absolutely correct, two minus one बिल्कुल सही। अब देखो P और Q बारह पंद्रह में, अब तीन मिनट बाद पहली को बंद कर दिया गया तो बारह पंचे साठ, पंद्रह चौको साठ, बारह पाँच पंद्रह चार, पाँच और चार नौ, तीन मिनट तक तीन दोनों चली, नौ तिया सत्ताईस काम हो गया। टोटल काम कितना है साठ, तैंतीस बचा है। अब पहली को बंद कर दिया, मतलब पहली को बंद कर दिया मतलब पांच वाली को बारह पंचे साठ, पंद्रह चार, तो तैंतीस बटा चार करोगे तो फोर एट जा थर्टी टू, एट, हाँ ये रहा थर्टी थ्री बाई फोर, बिल्कुल सही जवाब शिवांगी शर्मा। तो देखो कितने आसान क्वेश्चंस हैं जो कि आप एकदम आराम से कर सकते हो, पर Time_and_Work में मैं दिखाऊंगा, इससे भी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस बनेंगे। पंद्रह साठ, बारह पंचे पंद्रह चौको, दोनों पांच और चार नौ पार्ट कितनी देर में, तीन मिनट बाद तक, तीन मिनट तक चले तो नौ इंटू तीन सत्ताईस पार्ट भर गया। अब बचा कितना है, सिक्सटी में से सेवेंटी ट्वेंटी सेवन माइनस करो, थर्टी थ्री पार्ट बचा है। थर्टी थ्री पार्ट में पहली को बंद कर दिया, मतलब ये नहीं चल रहा, ये चल रहा है, ये इतना टाइम लेगा, तो फोर एट जा थर्टी टू, वन बचा, आठ बाई आठ सहित एक बटा चार minute, eight is to one by four minute. Okay, so सबका आ गया वैसे, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है सबका। चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक बर्तन दो पाइप से अलग अलग क्रमशः बीस तथा तीस मिनटों में भरा जा सकता है। दोनों पाइप खोल देने पर पहला पाइप कब बंद किया जाना चाहिए कि बर्तन दस मिनट के बाद भर जाए?
अब ये थोड़ा सवाल में लैंग्वेज समझना थोड़ा सा है ना, सवाल में थोड़ा सा लैंग्वेज समझना पड़ेगा। A vessel can be filled separately from two pipes in 20 and 30 minutes respectively. After opening both pipes, when should the first pipe be closed so that the vessel is filled after 10 minutes? मतलब ये 10 मतलब कब बंद करे उसके बाद 10 मिनट और लगे, ये सवाल में ये कह रहा है, मैं आपको समझा दे रहा हूं ना, ऐसा ही आया था। अच्छा आंसर दे दिया क्या? अच्छा पहले का दे रहे हो। सो ये सवाल में क्या है कि 10 मिनट बाद, मतलब कब, जब नल को बंद कब करे कि उसके 10 मिनट बाद अपना टैंक भर जाए। समझ में आया? सो एक वेसल है, एक बर्तन है, 20 तथा 30 मिनट में भरा जा सकता है। दोनों पाइपों को खोल देने पर पहला पाइप कब बंद किया जाए? अब ये बिल्कुल वही जो लॉजिक अपन ने पहले लगाया था। सो बताओ इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से जल्दी से बताओ आंसर क्या होगा इसका। ट्वेंटी थर्ड, यस। तो ए बर्तन 20, मैं धीरे धीरे कर रहा हूं एकदम, आप लोगों को टाइम दे रहा हूं। हाँ आ गया मेरे पास answer, Krishnapal Chaudhary, very good, 8 minute is correct. तो ए ट्वेंटी, दूसरा जो है वो 30 मिनट में, एलसीएम ले लो 60, 20 तिया 60, 30 दूनी 60, ये ले लिया। अब भाई ये बोल रहा है दोनों पाइप खोल देने पर पहला पाइप कब बंद किया जाना चाहिए कि बर्तन 10 मिनट के बाद भर जाए। मतलब समझो कि 10 मिनट के बाद भर जाए, मतलब समझो कि कब बंद करने के बाद के 10 मिनट की बात कह रहा है ना, ये पहले ही बता चुका हूं, ऐसा ही सवाल आया था, मैं ऐसा नहीं कि कुछ लैंग्वेज में टेढ़ा मेढ़ा जो आया है वही बता रहा हूं, इसलिए मैंने दो बार चेक भी किया कि हाँ सही है, तो मैंने चेक भी कर लिया, ऐसा ही लिखा हुआ है। तो 10 मिनट के बाद भर जाए, तो 10 मिनट के बाद तो पहला पाइप जो है उसी को बंद किया, तो 10 मिनट तक दूसरा पाइप तो चला ना भाई, 10 मिनट तक दूसरा पाइप तो चला, तो 10 मिनट तक दूसरा पाइप चला तो 20 पार्ट भर दिया होगा दूसरे पाइप ने, मतलब जो बचा हुआ पार्ट है 60 में से 20 गया 40, ये दोनों ने मिलकर भरा। कितनी देर तक, सॉरी 3 और 2 5, 5 8 जा 40, तो मतलब 8 मिनट तक दोनों चले, उसके बाद बंद कर दिया किसको, ए को, पहले वाले पाइप को, तो जो टैंक है उसके बाद 10 मिनट में और लगाकर भर गई। तो आंसर क्या आ जाएगा अपना, 8 मिनट बाद पहले पाइप को हम बंद कर देंगे। ठीक है भाई, क्लियर है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन। जिसको नहीं आए प्लीज कमेंट करके बता देना, मैं सबके डाउट्स क्लियर करता हूँ, किसी के भी मना नहीं करता हूँ, चाहे वो कोई भी बच्चा हो। सो ये याद रखना आप। हाँ जी, नेक्स्ट, दो नल एक टैंक को क्रमशः 15 घंटे तथा 20 घंटे में भर सकते हैं। एक तीसरा नल इसे 30 घंटे में खाली कर सकता है।
यदि तीनों नल एक साथ खोल दिए जाए तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा? अरे फिफ्टीन फोर जा ट्वेंटी थ्री जा, चार और तीन सात और दो माइनस, क्या ऑप्शन आ भी गया दिलीप मीणा, वेरी गुड, बहुत बढ़िया यार, काफी फास्ट हो तुम लोग। शिवांगी शर्मा, प्रवीण शिल्ली, वेरी गुड, बहुत जल्दी पकड़ते हो। फिफ्टीन ट्वेंटी और तीसरा पाइप माइनस तीस, ट्वेंटी माइनस तीस, ये साठ, चार, बीस तिया साठ, तीस दूनी, तीनों मिलकर चार तीन सात में से दो गया पाँच, पाँच साठ से डिवाइड कर दो, बारह घंटे अपना आंसर आ जाएगा, है ना। समझ में आया? आगे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन अपना आज का। सो लास्ट क्वेश्चन है, कहता है एक टंकी अपना तीन बाई चार की धारिता तक जल से भरी है, एक नली उसे बारह मिनट में भर सकती है और दूसरी नली उसे आठ मिनट में खाली कर सकती है। यदि दोनों नलियां एक साथ खोली जाए तो टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी? ठीक है, ये कैपेसिटी है, ये है यहाँ। A tank is filled with water up to three by four capacity of itself. One tube can fill it in twelve minutes and another tube can empty in eight minutes. If both the tubes are opened simultaneously, in what time will the tank be empty? बोलो, in what time will the tank be empty? क्या होगा इसका आंसर? ये लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी से बताना है आपको आंसर। अब भरा हुआ पार्ट ही खाली करना है ना उसको, और ये एक नल जो है ये टोटल बारह मिनट लेती किसी टंकी को भरने में। शिवांगी शर्मा नहीं, गलत है। विश्वजीत कुमार अठारह बिल्कुल सही। कृष्णपाल चौधरी बिल्कुल सही। राजेंद्र मीणा तुम्हारा भी गलत था। रिजवान चौबीस गलत है। हाँ, अब शिवांगी शर्मा एकदम सही है। तो और भी कोई है जो देना चाहता है? हाँ, पहले देखो इसको छोड़ते हैं अभी। पहले ये एक नली उसे बारह मिनट में भर सकती है, मतलब एक टैप जो है उसको बारह मिनट में भर सकता है। दूसरा उसे आठ मिनट में खाली कर सकती है, दूसरा उसे आठ मिनट में खाली कर सकती है। ये ट्वेंटी फोर हो गया, ट्वेल्व टू ज़ा एट थ्री ज़ा, ये समझ में आ गया है ना। यहां तक तो मेरे ख्याल से क्लियर है। अब देखो नल, ये टंकी भरी कितनी थी अपनी कैपेसिटी के, अपनी धा-, धारिता के तीन बटा चार, तो चौबीस पार्ट है, अभी भरा कितना है तीन बटा चार निकालो, कितना हो जाएगा तीन बटा चार इसका अट्ठारह हो जाएगा, है ना। चौबीस इंटू तीन बटा चार कितना हो गया, फोर सिक्स छह तिया अट्ठारह। अब ये अट्ठारह भरा हुआ है, इसको खाली करना है ना, तो यही बोल रहा है नलिया एक साथ खोली जाए तो टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी। तो कितने समय में, दोनों को चालू कर दिए, दो में से तीन गया एक बचा, तो एक पार्ट एक।
मिनट में खाली हो रहा है, तो टोटल कितना मिनट लगेगा, 18 मिनट लग जाएगा 18 पार्ट को। तो अपना आंसर सी हो जाएगा, 18 मिनट्स अपना इसका आंसर हो जाएगा। समझ में आया? सो 18 मिनट्स इज एब्सोल्युटली करेक्ट, ठीक है। सो आप देखो, आप लोग भी नेक्स्ट ईयर जो भी अपना सीईटी होने वाला है, तो सीईटी का अभी लेवल जो है कुछ पता नहीं है। सो मोस्ट प्रोबेबली अभी जो खबरें आ रही है उस हिसाब से यही है, उसका भी लेवल जो होगा वो इतना ज़्यादा हाई नहीं रहेगा, मतलब स्कोरिंग पेपर रहेगा, स्कोर करना रहेगा आपको ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये सब ऐसे ही सवाल बिल्कुल बेसिक से जो आते हैं, हाँ यही यही सवाल का पैटर्न है, जैसा लिखा है वैसा ही आना। ऑप्शंस देखना है ना आपको, ऑप्शंस भी तो देखने हैं, ऑप्शंस देखना है। हाँ जितना कंप्लीट कर खाली करनी है ना, 24 भी है क्या, हाँ फंस सकते हो, तो गलती मत करना, ऐसे कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। सो तो दिया क्यों था वो थ्री बाई फोर्थ पार्ट, इसीलिए दिया है ताकि आप ध्यान रखो, ध्यान रखा करो। सो समझ में आया? तो मेरे ख्याल से सेशन अच्छा रहा होगा अपना, जो railway के हम चला रहे हैं अभी सेशन हमारे INSTITUTE की तरफ से। सो आप लोगों को फ़ायदा ही हो रहा होगा, समझ में आ रहा होगा कैसे पेपर्स आते हैं, किस तरीके से आते हैं, कैसे हम विदाउट पेन railway के क्वेश्चंस कर सकते हैं, ज़्यादा पेन नहीं चलाते हैं, आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसी को आप फोकस कर सकते हो, आगे भी अपने क्वेश्चंस को वर्कआउट कर सकते हो, आगे आप और भी ज़्यादा क्वेश्चंस पे अपना काम कर सकते हो और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस देखो कैसे लगा सकते हो, ठीक है। तो ध्यान रखो अपना, सब अच्छे से रहो, स्टे सेफ, बहुत अच्छे से रहो, पेपर जब भी दे पाओगे, अपनी हेल्थ का ध्यान रखो, सब चीज़ का ध्यान रखो। सो मज़ा आता है आप लोगों के साथ मुझे तो पढ़ाने में, काफ़ी अच्छे बच्चे हैं मेरे साथ, तो कंटिन्यूटी रखना। कल मैं आऊँगा मैराथन क्लास में, रहना है मेरे साथ, वहाँ पर आपको अच्छे लेवल के क्वेश्चंस मैं बताऊंगा जो अच्छे होते हैं, जिनको करने में मज़ा आएगा, पेन चलाओगे थोड़ा, ठीक है। तो वहाँ पर भाग मत जाया करो, मैं देखता हूँ बच्चे भाग जाते हैं मैराथन क्लास, ठीक है। सो वहाँ पर भी आपको रहना है, सीखना है, आप भागो मत कोई चीज़ से, ठीक है। चलो गाइस, लाइक शेयर सब्सक्राइब, तीनों चीज़ ध्यान रखनी है, भूलना नहीं है, ठीक है। और शेयर पे ज़्यादा जोर दो, शेयरिंग पे, शेयरिंग इज केयरिंग बिकॉज, ठीक है। चलो बाय बाय गाइस, कल मिलते हैं। कल बेटा टाइमिंग फाइव टू फाइव ओ क्लॉक जो भी रहेगा हमारे INSTITUTE से आपको अभी इंटीमेशन मिल जाएगा, ठीक है। फाइव ओ क्लॉक से स्टार्ट होगा, फाइव टू एट थ्री आवर्स की क्लास होगी। तो मिलते हैं कल मैराथन क्लास में। Tata guys, bye bye, see you tomorrow.